Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके लिए FOOD PROCESSOR से रिलेटेड वीडियो लाई हूँ। इसके अंदर हमें एक ब्लेड ऐसा भी मिलता है जो Finger chips disc है और इसे आज मैं असेंबल करके दिखाऊंगी। हमारा FOOD PROCESSOR है उषा कंपनी का है और model number है FP3810। तो चलिए स्टार्ट करते हैं French Fries बनाना। इसके लिए हम आलू ले लिए हैं और अभी हम प्रोसेसिंग बोल को सेट करेंगे यूनिट के साथ। तो देखिए, बोल के हैंडल को पीछे करके हम क्लॉकवाइज यूनिट के साथ इसको अटैच कर देंगे और अभी हम स्पिंडल को लगा देंगे और इसके ऊपर हम Finger chips disc को लगाएंगे। तो आज मैं यही दिखाने वाली हूँ Finger chips disc को कैसे हम असेंबल कर सकते हैं और इससे हम बहुत ही आसानी से French Fries बना लेंगे। तो आलू को हम अच्छी तरह से धो के और छील के रखें और इसके ऊपर अभी हम लीड लगा देंगे। प्रोसेसिंग लीड को भी हमें प्रोसेसिंग बोल के साथ अटैच करना होता है। तो देखिए, इस तरह से ये जो है इसको पीछे के साइड में ले जाके हमें प्रोसेसिंग बोल के साथ इसको अटैच करना है। तो जिस तरह हम क्लॉकवाइज इसको ले जाएंगे और यहाँ पर जब आएगा तो एक टक सा आवाज़ होगा, तब हमारा ये अटैच हो जाएगा। और ये पुशर है, हम आलू को इससे पुश करके Finger chips बना लेंगे। तो अभी हम पहले चेक करके देखते हैं कि हमारा Finger chips disc अच्छी तरह से सेट हुआ है कि नहीं। हाँ, ये French Fries बनाने के लिए अभी रेडी हो गया है। तो अभी हम आलू डालेंगे और पुशर से पुश करके इस तरह से French Fries बना लेंगे। तो एक और आलू डालती हूँ मैं। इस तरह से आलू डाल के हमें ये ऑन कर देने से FOOD PROCESSOR हमारा French Fries बन के रेडी हो जाएगा। तो अभी हम आपको दिखाते हैं, हम प्रोसेसिंग लीड को निकाल दिए और डिस्क और स्पिंडल को भी निकाल देंगे। और मैं दिखाती हूँ कितना अच्छा कुछ ही सेकंड में हमारा Finger chips या French Fries जो भी बोलिए बन के रेडी हो गया है। तो देखिए बहुत ही एक ही साइज़ का बहुत ही अच्छा French Fries बनाने के लिए रेडी हो गया। इस तरह से हम आलू का भुजिया भी बना सकते हैं, आलू का सब्जी भी बना सकते हैं। तो दोस्तों हमें बहुत ही मज़ा आया French Fries बनाने में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और हमारे वीडियो में आप नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।